हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं सैमसंग के सैमसंग गैलेक्सी A50s के एंड्रॉयड ट्वेल्व या फिर Android 13 के अपडेट के बारे में कि बहुत सारे लोगों का कन्फ्यूज़न भी है कि सोचते हैं कि हमारे सैमसंग के ए फिफ्टी एस स्मार्टफोन के अंदर Android 13 का अपडेट हमें देखने को मिलेगा 5.0 के साथ में। तो इस वीडियो में मैं आपको पूरा क्लियर करने वाला हूँ, क्लियर इन्फॉर्मेशन दे शेयर करने वाला हूँ आप लोगों के साथ। तो लाइक कर देना वीडियो को, चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे मैं आप लोगों को बता दूं कि सैमसंग ने अपने सैमसंग के ए फिफ्टी एस स्मार्टफोन को जो है लॉन्च किया था एंड्रॉयड नाइन पाई पे, ठीक है, एंड्रॉयड पाई पे लॉन्च किया था सैमसंग के ए फिफ्टी एस स्मार्टफोन को। और आप लोगों को मालूम ही होगा कि सैमसंग ने अपने सैमसंग के स्मार्टफोन के अंदर two major OS update provide कराता है, सिर्फ दो सॉफ्टवेयर अपडेट देता है मेजर ओएस अपडेट। तो इसको ऑलरेडी एंड्रॉयड टेन का और एलेवन का जो है अपडेट मिल चुका है। अगर जिन लोगों को मालूम नहीं है कि सैमसंग के ए फिफ्टी एस के अंदर दो मेजर का ओएस अपडेट मिल चुका है, तो मैं आपको बता दूं यहाँ पे इस स्मार्टफोन के अंदर फाइनली दो मेजर ओएस अपडेट जो है मिल चुका है ए फिफ्टी एस स्मार्टफोन को। और इसको फाइनली सैमसंग ने जो है दो जो ऐसे अपने पॉलिसी के हिसाब से दो major OS update roll out करा दिया है। और इसके अंदर आपको सिर्फ यहाँ पे सिक्योरिटी पैच ही आपको देखने को मिलेंगे, ना कि यहाँ पे मेजर ओएस अपडेट। तो सैमसंग ने अपने सैमसंग के दो मेजर ओएस अपडेट जो रोल आउट करा देता है, तो कोई भी सैमसंग के स्मार्टफोन के अंदर कोई भी मेजर ओएस अपडेट नहीं मिलता है, जैसे एंड्रॉयड सॉफ्टवेयर अपडेट नहीं मिलता है, सिर्फ सिक्योरिटी पैच ही मिलता है। तो सैमसंग के ए फिफ्टी एस स्मार्टफोन के अंदर सिर्फ आपको सॉफ्टवेयर अपडेट ही आपको देखने को मिलेंगे, ना कि एंड्रॉयड ट्वेल्व का या फिर थर्टीन का अपडेट देखने को मिलेंगे। तो आप लोगों को मालूम चल गया होगा कि फाइनली ए फिफ्टी एस को जो है अब नहीं मिलेगा, अपडेट मिल सकता है महीने में, मतलब छः महीने या फिर तीन महीने के बाद सिक्योरिटी पैच मिलते रहेंगे, लेकिन अभी तक मतलब अब इसे जो है कोई भी एंड्रॉयड ट्वेल्व या थर्टीन का अपडेट देखने को नहीं मिलेगा। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।